एंड यहाँ पे सिर्फ आप जब 30% टाइम्स करेक्ट थे तो भी आप प्रॉफिट के अंदर निकले हो। एंड बहुत सारे ट्रेडर्स यहीं पे गलती कर देते हैं वो ट्रेडिंग। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel TRADING SOLUTION के अंदर। गाइज, अगर आपने ये, ये पार्ट थ्री की वीडियो है, अगर आपने इससे पहले वाली दो वीडियोस नहीं देखी तो उनको जाके भी देखिएगा। आज का जो वीडियो अपना रहने वाला है वो रहने वाला है Structure Of Trading के ऊपर। इसके अंदर अपन कुछ टॉपिक्स कवर करने वाले हैं जो कि है what is trading, trading breakdown, trade like casino, trading structure, what makes price fluctuate and trading types. इसके अंदर जो सबसे मेन टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है ट्रेड लाइक कैसीनो। इसको जरूर देखिएगा, आपको इसको देखने के बाद बहुत सारी नई चीजें पता चलेंगी और इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा कि हम ट्रेड कैसे लेंगे और ट्रेड करने का सही तरीका क्या होता है। तो चलिए गाइस, बिना किसी टाइम वेस्ट करे अपन स्टार्ट करते हैं। What is trading? Buying और selling stocks to capitalise on daily price fluctuation. अब ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है? किसी भी स्टॉक को खरीदना या बेचना अपनी कैपिटल को ग्रो करने के लिए, और जो ये किया जाता है ये डेली स्टॉक की ना उतार और चढ़ाव के ऊपर किया जाता है। तो चलिए हम अब इसको एक एग्जाम्पल के जरिए देखते हैं। तो सपोज कीजिए आपके पास एबीसी करके कोई कंपनी है, उसके आपके पास फाइव स्टॉक्स हैं जो कि आपने टेन रुपीस के ऊपर बाय किए होते हैं। एंड आपको, आपने ये सोच के बाय किए होते हैं कि ये स्टॉक फ्यूचर के अंदर ट्वेल्व रुपीस तक चला जाएगा। तो जब ये स्टॉक प्राइस ट्वेल्व रुपीस के ऊपर आती है तो जाहिर सी बात है आप उस स्टॉक को सेल कर देंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब आपके पास फाइव शेयर्स थे तो आपने पर share टू रुपीस का प्रॉफिट अर्न किया, तो टोटल प्रॉफिट आपके पास टेन रुपीस का हो गया। तो आपने किया क्या कि share को कम प्राइस के अंदर खरीदा एंड उसको हायर प्राइस के अंदर जाके सेल किया। तो ट्रेडिंग का एम या गोल क्या रहता है? किसी भी स्टॉक को कम प्राइस के अंदर खरीदना एंड उसको ज़्यादा के अंदर सेल करना, या किसी भी स्टॉक को हायर प्राइस के ऊपर सेल करना और उसको लोअर प्राइस के ऊपर बाय करना, जिसको अपन शॉर्ट सेलिंग बोलते हैं, एंड उसको अपन आने वाली वीडियोस के अंदर कवर करेंगे। देखिए गाइज, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल था ना। ट्रेडिंग इतनी सिंपल नहीं होती है कि आप डायरेक्ट गए, कोई भी रैंडम आपने स्टॉक पिक किया एंड आपने डायरेक्ट जाके उसको बाय या सेल कर दिया। बहुत सारी चीजें बिहाइंड द सीन चलती रहती हैं जिसको समझना बहुत ज़रूरी है किसी भी स्टॉक को बाय या सेल करने से पहले। बहुत सारे लोग ट्रेड नहीं करते, गैम्बल करते हैं, जैसा कसिनो के अंदर किया जाता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ट्रेड लाइक कैसीनो, हमको एक कैसीनो के जैसे ट्रेड करना है। तो चलिए अब डीपली समझते हैं कि कैसीनो ट्रेड कैसे करता है, क्योंकि कैसीनो जो जगह है वो भी share market की तरह ही सिमिलर है। कैसीनो के अंदर गेम होता है जिसको अपन बोलते हैं रॉलेट गेम, ठीक है। इसके अंदर जिनको नहीं पता उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, आपको एक नंबर के ऊपर दाव लगाना पड़ता है एंड अगर आप जीत जाते हैं तो आपके पैसे डबल। इसमें 18 ब्लैक नंबर होते हैं, 18 रेड नंबर होते हैं एंड दो ग्रीन नंबर होते हैं। तो ग्रीन नंबर यहाँ पे आपको दिख जाएंगे ये। तो जस्ट एग्जाम्पल, जैसे कि आपने वन थाउजेंड रुपीज़ बेट किए ब्लैक वाले नंबर के ऊपर, अगर एक बार इसको घुमाने के बाद अगर आप किसी भी ब्लैक नंबर के ऊपर आपकी ये बॉल आ जाती है तो आपके पैसे डबल हो जाएंगे, और अगर नहीं आती है बॉल तो आपने जो जो भी जितने आपने हज़ार पे लगाए थे वो पूरे के पूरे फिनिश, ख़त्म, आप हार जाएंगे। जब लोग इसके अंदर पैसा लगाते हैं तो लोगों को क्या लगता है कि कैसीनो एक 50-50 गेम होता है, अगर जीते तो आपके पैसे डबल, बट अगर नहीं जीते तो सारे पैसे खत्म। बट कैसीनो वालों ने इस गेम को एक स्ट्रेटेजिक मैनर के अंदर डिजाइन किया है। It's not a 50-50 game. अगर ये 50-50 गेम होता तो दुनिया के सारे कैसीनो कब से बंद हो चुके होते। लेकिन जो कैसीनो की विनिंग प्रोबेबिलिटी होती है वो होती है 52.6% एंड आपकी जीतने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो होती है 47.4%। तो चलिए अब अपन इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मैंने जब आपको बोला था 18 ब्लैक, 18 रेड एंड 2 ग्रीन नंबर होते हैं, तो अगर आप इनको टोटल लगाएंगे तो ये होगा टोटल 38 नंबर होते हैं।
अगर आपने किसी भी ब्लैक 18 ब्लैक या 18 रेड के ऊपर में से किसी के ऊपर भी बैट किया तो आप क्या सोचेंगे कि ये 50-50 गेम है या 50-50 प्रोबेबिलिटी है। लेकिन आप एक चीज़ भूल जाते हैं कि यहाँ पे दो ग्रीन नंबर भी हैं जो कि कैसीनो के लिए एच का काम करते हैं। तो अगर आप मैक्स करेंगे तो जो कैसीनो की जो विनिंग प्रोबेबिलिटी होती है वो होती है 52.6% एंड आपकी जो जीतने की प्रोबेबिलिटी होती है वो होती है 47.4%। इसके अंदर कैसीनो के पास एक एज होती है, है ना। कैसीनो की जो एज निकल के आती है, अगर आप इन दोनों को माइनस करेंगे तो वो आती है 5.20%। ये जो एज होती है कैसीनो के पास के अंदर, ये सिर्फ इस दो ग्रीन नंबर के कारण एज होती है कैसीनो के पास। So they have an edge. ये जो आपको परसेंटेज 5.20 दिखता है, ये दिखने के अंदर तो भले ही बहुत छोटा परसेंट लगता है आपको, लेकिन इसी परसेंटेज की वजह से, इसी 5% की वजह से कैसीनो सालों का लाखों और अरबों रुपए की कमाई करते हैं। So the idea behind this casino example, you must have an edge in your trading. So इसी से अपना एक जो फर्स्ट रूल निकल के आता है, एज इन ट्रेडिंग। आपको कोई भी ट्रेड लेने से पहले उस ट्रेड के अंदर आपकी एज होनी चाहिए। एज का मतलब क्या, आपने कोई भी एक्स वाई जेड करके अगर आप कोई भी ट्रेड ले रहे हैं तो उसके अंदर आपके पास एक सॉलिड रीजन होना चाहिए या आपकी तरफ एक हाई प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए कि वो स्टॉक अप या डाउन क्यों जा रहा है। आपके पास एक सॉलिड रीजन होना चाहिए। बिना एज के अपन ट्रेड नहीं लेंगे। एज के साथ कैसीनो के अंदर एक और रूल होता है जो कि वो फॉलो करते हैं, वो है रिस्क मैनेजमेंट। कैसीनो का अपना खुद का रिस्क मैनेजमेंट होता है। अगर आपने रॉलेट गेम खेला होगा तो आपको पता होगा कि वो कैसे अपने रिस्क को मैनेज करते हैं। अगर नहीं पता तो चलिए मैं आपको उसका आंसर देता हूं। तो चलिए, आपको क्या लगता है आप बताइए कि कैसीनो वाले अपनी रिस्क को कैसे मैनेज करते होंगे। तो इसका आंसर है कि उनके पास हर टेबल के ऊपर मैक्स बेट का ऑप्शन होता है, मैक्स बेट होती है। तो अगर कैसीनो वाले ने 100 ट्रेड्स लिए तो उनको पता है कि अगर वो गलत हो जाते हैं तो वो इतना ही अमाउंट लॉस करेंगे, उसके आगे वो नहीं करेंगे। तो चलिए अब एग्जाम्पल लेते हैं एक कैसीनो का जो कि रिस्क मैनेजमेंट फॉलो नहीं करता है। उसके पास एज तो है बट वो रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो नहीं करता है।
सपोज कीजिए उस कैसीनो वाले ने फाइव ट्रेड लिए, फर्स्ट ट्रेड के अंदर उसने फाइव हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट किया, सेकंड के अंदर उसने फोर हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट किया, थर्ड ट्रेड लेता है उसने हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट कर लिया, फोर्थ ट्रेड के अंदर उसने सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट किया एंड जो फिफ्थ ट्रेड लेता है उसके अंदर उसने फोर हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट कर लिया। तो क्या बात है, मतलब पांचों के पांचों ट्रेड के अंदर उसने बहुत अच्छा प्रॉफिट किया। एंड अगर आप इस प्रॉफिट का कैलकुलेशन लगाएंगे तो अभी तक वो दो हज़ार पे प्लस के अंदर है। बट सिक्स टाइम कोई आता है एंड उसने फाइव थाउजेंड रुपीज़ की बेट लगा दी एंड इस बार क्या होता है कि कैसीनो वाले फाइव थाउजेंड रुपीज़ हार जाते हैं। तो अब आप कैलकुलेशन लगाइए, जितना उसने फाइव ट्रेड के अंदर कमाया था टू थाउजेंड एंड जो सिक्स ट्रेड के अंदर उसने फाइव थाउजेंड रुपीज़ गवा दिया। तो अगर अभी का अगर आप कैसीनो का करंट अकाउंट देखेंगे तो वो हो जाएगा माइनस तीन हज़ार रुपये। मतलब पांच ट्रेड के अंदर उसने जितना भी कमाया था उसने उन सारे सारे पैसों को एक ट्रेड के अंदर गवा दिया। ये तीन हज़ार रुपये माइनस के अंदर क्यों है? क्योंकि इस कैसीनो ने रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो नहीं किया। यही बहुत सारे ट्रेडर्स के साथ होता है कि वो प्रॉफिट करते हैं, प्रॉफिट करते हैं, प्रॉफिट करते हैं एंड बार बार प्रॉफिट करते हैं, लेकिन वो सारा प्रॉफिट वो सिर्फ एक ट्रेड के अंदर ख़त्म कर देते हैं। क्यों होता है ये ख़त्म? क्योंकि वो रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो नहीं करते हैं। तो इसका मतलब क्या कि हर एक ट्रेड के अंदर आपके पास एज होनी चाहिए एंड प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट को आपको फॉलो करना चाहिए। एज का जो मीनिंग है वो अपन आने वाले चैप्टर्स के अंदर देखेंगे। जो मैं बार-बार एज वर्ड का यूज़ कर रहा हूँ, तो अपन एज के अंदर देखते क्या हैं, क्या-क्या चीज़ें अपन को देखनी पड़ेंगी एक ट्रेड लेने से पहले। एज एंड रिस्क मैनेजमेंट, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिसको कैसीनो हर ट्रेड के अंदर फॉलो करता है एंड इसी की वजह से जो कैसीनो होता है सालाना करोड़ों और अरबों रुपए कमाते हैं। एज ए ट्रेडर हमें भी ये दो चीज़ें फॉलो करनी है एंड जो रिस्क मैनेजमेंट है उसके बारे में अपन आने वाले चैप्टर्स के अंदर डीपली समझेंगे कि रिस्क मैनेजमेंट क्या होता है। चलिए गाइज, अब मैं आपको एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ। Trading is a probability game. कोई भी आपको अगर इस मार्केट के अंदर आके, कोई भी अगर आपको इस मार्केट के अंदर आके बोले कि ये स्टॉक हंड्रेड परसेंट ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, तो आप उसकी बात कभी भी मत मानिएगा, क्योंकि ट्रेडिंग के अंदर कोई भी हंड्रेड परसेंट टाइम करेक्ट नहीं हो सकता। अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा। कोई भी अगर आपको बोलता है कि हंड्रेड परसेंट वो करेक्ट है ठीक है, तो कोई हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं हो सकता, लेकिन एक प्रोबेबिलिटी होती है। इसका मतलब क्या है कि हो सकता है कि आप सेवेंटी परसेंट टाइम सही हो एंड थर्टी परसेंट टाइम आप गलत हो। तो जो आप सेवेंटी परसेंट टाइम सही होगे तो आप उसके अंदर पैसा कमा सकते हो, एंड जो आपका बचा हुआ थर्टी परसेंट है तो उसके अंदर आप अपने रिस्क को मैनेज करके चलिए। तो चलिए गाइज, अब अपन एक एग्जाम्पल देखते हैं जिसके अंदर अपन रिस्क रिवॉर्ड एंड एज को कवर करेंगे। सपोज कीजिए कोई भी एक स्टॉक है X Y Z company, and ये जो स्टॉक होता है ये एक रेंज के अंदर फंसा होता है। रेंज का मतलब क्या कि ये स्टॉक जैसे ये दस रुपये है एंड ये थर्टीन रुपीज़ है, तो जब ये स्टॉक थर्टीन रुपीज़ से घूम के फिर से टेन के ऊपर आता है एंड टेन से घूम के फिर से थर्टीन के ऊपर, तो इसने ये ऐसा एक पैटर्न ड्रॉ किया होता है। सो, अगर आपको ट्रेड लेना हो तो आप कैसे ट्रेड लेंगे? ऑब्वियस सी बात है कि आप सोचेंगे जब ये घूम के फिर से जब टेन के ऊपर आया तो आप कुछ इस जगह के ऊपर दस रुपये के ऊपर अपनी बाई की पोजीशन बनाएंगे। जाहिर सी बात है कि आपको कुछ स्टॉप लॉस तो लगाना ही पड़ेगा, तो आप यहाँ पे नाइन रुपीज़ के ऊपर आपने अपना स्टॉप लॉस लगाया। एंड आप क्या सोचते हैं कि जब ये स्टॉक फिर से घूम के जब थर्टीन के ऊपर चला जाएगा तब थर्टीन रुपीज़ के ऊपर यहाँ पे आप अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। ये जस्ट एक एग्जाम्पल है, मार्केट कभी इतना सिंपल दिखता नहीं है ना इतना सिंपल चलता है। तो जब मैं कहता हूं कि ये स्टॉक प्राइस जब 10 से 13 के ऊपर जाएगा तो आप प्रॉफिट बुक करेंगे, तो यहाँ पे क्या आप तीन रुपये का अपना टारगेट लेके चल रहे हैं। एंड यहाँ पे जब मैं कहता हूँ कि आपने नौ रुपये के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगाया तो मतलब आप मतलब आपने क्या एक रुपये का स्टॉप लॉस लगा रखा है। तो यहाँ पे अगर आप तो जब आपने यहाँ पे नौ रुपये के ऊपर एसएल लगा रखा है तो इसका मतलब क्या है कि आपने यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट किया। एंड जो दूसरी चीज जो है कि जब बार बार स्टॉक दस रुपये से घूम के तेरह रुपये पे जा रहा है एंड तेरह रुपये से घूम के फिर से दस रुपये के ऊपर आ रहा है, तो जब ये फिर से दस रुपये के ऊपर आया तो आपके पास एक सॉलिड रीजन था कि यार हो सकता है कि ये स्टॉक फिर से यहाँ पे तेरह रुपये के ऊपर जाए, तो ये क्या, ये आपकी मार्केट पे एज हो गई। तो इसके अंदर अपन ने क्या दो चीजें कवर कर ली, एक तो अपन ने अपनी रिस्क को मैनेज कर लिया, दूसरा अपन ने मार्केट के ऊपर एक एज हो गई। अब यहाँ पे जो आपका रिस्क रिवॉर्ड बैठता है कि यहाँ पे आपने एक रुपये रिस्क करके यहाँ पे आपने तीन रुपए का प्रॉफिट कमाया, तो जो आपका रिस्क रिवॉर्ड बैठा वो बैठा वन इस टू थ्री, कि आप एक रुपये लूज कर रहे हो एंड उसकी बिहाफ के ऊपर आप मार्केट से तीन रुपए लेके आ रहे हो। तो ये बहुत अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होता है। अपन को ऐसा ही रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमेशा फॉलो करना है। अगर यहाँ पे वन इस टू टू होता तो अपन उस चीज को तभी भी कंसीडर करते कि हाँ ठीक है, लेकिन अगर यहाँ पे उसी जगह वन इस टू वन होता या वन इस टू टू के नीचे कुछ भी होता तो अपन इस चीज को बुक नहीं करते। क्यों? क्योंकि भाई जब मैं एक रुपए अपना रिस्क के ऊपर लगा रहा हूं तो मैं नहीं चाहता कि यार मैं मार्केट से फिर से एक रुपए लेके निकल जाऊं। मैं जितना रिस्क कर रहा हूं मेरे को एटलीस्ट उसका दुगना या तिगना तो मिले, है ना। तो कभी भी आप ट्रेड लें तो ध्यान रखिएगा one is to one risk reward अपन को कभी फॉलो नहीं करना है। ऑलवेज वन इज टू टू या वन इज टू टू से जितना ज्यादा होगा उतना बढ़िया। सो लेट्स से कि आपका जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वो अभी भी थ्री इज टू वन है। इसका मतलब क्या, आपने एक रुपये रिस्क रख के और तीन रुपये कमाए। तो अगर मैं इसी रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो करते हुए लेट से दस नहीं, चलिए अपने यहाँ पे हंड्रेड ट्रेड्स की बात करते हैं। मैंने हंड्रेड ट्रेड लिए। सो लेट्स से कि यहाँ पे आपने सिर्फ फोर्टी ट्रेड्स ही विन किए एंड जो आपने ट्रेड लूज किए वो हंड्रेड में से आपने सिक्सटी ट्रेड लूज कर दिए। तो अब जब मैं आपको इस रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की जब मैं बात करता हूँ थ्री इज टू वन, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब आपने गवाए पैसे तो आपने इस रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से सिर्फ सिक्सटी रुपीज गवाए, लेकिन जब कमाने की बात आती है तो यहाँ पे आपने फोर्टी इंटू थ्री मतलब आपने यहाँ पे वो टोटल वन ट्वेंटी रुपीज कमाए। एंड ये सिर्फ आप फोर्टी परसेंट राइट थे ट्रेडिंग के अंदर, जबकि आप सिक्सटी परसेंट गलत थे। एंड अगर आप इसका टोटल लगाएंगे तो अभी भी आप सिक्सटी रुपीज प्रॉफिट के अंदर हैं और ये सिर्फ आप बस फोर्टी परसेंट करेक्ट है एंड सिक्सटी परसेंट आप रॉन्ग है। तो ये एक एडवांटेज होता है रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो करने का। चलिए यहाँ पे अपन एक और चीज समझते हैं कि बस आप ये समझ लीजिए कि आप बस इसके अंदर सौ ट्रेड में से सिर्फ आप थर्टी परसेंट करेक्ट हो एंड सेवेंटी परसेंट आप रॉन्ग हो। तो अब इसके अंदर आपका क्या रिस्क रिवॉर्ड बैठता? अगर जब मैं कहता हूं कि आप थर्टी परसेंट करेक्ट थे तो यहाँ पे आपने नाइन्टी रुपीज का प्रॉफिट किया, क्योंकि अपन risk reward one is to three follow कर रहे हैं। एंड जब आप सत्तर परसेंट बार गलत थे वहां पे आपने सिर्फ सत्तर रुपये लॉस किए। तो यहाँ पे भी आप थर्टी रुपीज प्रॉफिट के अंदर ही थे। एंड मैं आपको एक और चीज बताता हूँ कि ट्रेडिंग ये नहीं है कि आप एक दिन के अंदर अमीर हो जाएंगे, कोई भी एक ट्रेड लो तो आप अमीर हो जाओगे। ये जो चलता है ये कैलकुलेशन चलता है एक महीने में आपने कितना कमाया या सौ ट्रेड के अंदर आप कितना कमाओगे, उसके बाद जाके आप एक प्रॉपर आरआर को फॉलो कर सकते हो, रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो कर सकते हो। एंड यहाँ पे सिर्फ आप जब थर्टी परसेंट टाइम्स करेक्ट थे तो भी आप प्रॉफिट के अंदर निकले हो। एंड बहुत सारे ट्रेडर्स यहीं पे गलती कर देते हैं, वो ट्रेडिंग को गैम्बलिंग के रूप के अंदर ले लेते हैं, कभी भी रिस्क रिवॉर्ड एंड अपने एज को फॉलो नहीं करते। इस वजह से क्या होता है कि एट लास्ट वो लॉस के अंदर एग्जिट करते हैं एंड जितना कमाया होता है वो सारा कुछ डुबा के निकलते हैं एंड अपना इवन दो अपना कैपिटल भी लूज कर देते हैं वो लोग। ठीक है, तो इस लेसन से अपन ने क्या सीखा, तो उसको एक बार अपन रिकैप करते हैं। सबसे फर्स्ट तो क्या, अपने पास एक एज होनी चाहिए मार्केट के अंदर, कोई भी एक सॉलिड रीजन, वो कुछ भी हो सकता है, एक्स वाई जेड, कोई भी सॉलिड रीजन अपने पास, लेकिन एज होना बहुत ज़रूरी है। बिना एज के अपन ट्रेड नहीं लेंगे। एंड मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ कि एज के अंदर अपन लोग क्या-क्या देखते हैं, ये आने वाली वीडियोस के अंदर अपन कवर करेंगे। सेकंड, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अपना रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना है। जब रिस्क मैनेजमेंट के अलावा भी आप ट्रेड नहीं लेंगे, कोई भी आप ट्रेड लेंगे उससे पहले आपके पास अपनी एक प्री डिफाइंड रिस्क रहनी चाहिए। एंड इस टॉपिक को भी अपन आने वाली वीडियोस के अंदर फिर से कवर करेंगे डिटेल के अंदर। थर्ड चीज क्या रहती है कि आपके पास एक सॉलिड रिस्क रिवॉर्ड रेशो होना चाहिए। सॉलिड रिस्क रिवॉर्ड रेशो कैसा, जो मैंने अभी आपको बताया, कोई भी रेशो वन इस टू टू से ऊपर होता है अपन उसको एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशो मानते हैं ट्रेडिंग के अंदर। Risk reward, risk reward ratio with high probability, है ना। अपन क्योंकि trading is a game of probability, ये आज से आप अपने दिमाग के अंदर घुसा लीजिए, इसको घोल के पी लीजिए कि कोई भी हंड्रेड परसेंट टाइम करेक्ट नहीं होता है, क्योंकि ये एक प्रोबेबिलिटी का गेम है। अगर सारे लोग हंड्रेड परसेंट टाइम्स जो भी अगर करेक्ट हो रहा होता, मैं इवन तो इतना बोल दूं कि अगर कोई नाइन्टी परसेंट टाइम भी करेक्ट हो रहा होता तो आज के टाइम के अंदर वो बिलीनियर और मिलीनियर बन के बैठा होता है इस Stock market से। नेक्स्ट आता है अपना टॉपिक ट्रेडिंग स्ट्रक्चर। अब ट्रेडिंग स्ट्रक्चर के अंदर तीन चीजें आती हैं। इसका मतलब क्या है, ये तीन चीजें बनके पूरा एक ट्रेडिंग का स्ट्रक्चर बनाती हैं, जो कि आपकी हर एक स्ट्रेटेजी, स्ट्रेटेजी के अंदर ये तीन चीजें होना बहुत ज़रूरी है एंड आपको इन तीनों के ऊपर काम करना भी बहुत ज़रूरी है। तो सबसे फर्स्ट जो आती है वो आती है हाई प्रोबेबिलिटी एज। मतलब क्या कि आप जो ट्रेड लेंगे, जो भी आपकी ट्रेडिंग होती है उसके अंदर आपके पास एक हाई प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए विन की, या एज होना चाहिए, जो कि अपन अभी प्रीवियस कवर कर चुके हैं। सेकंड जो आता है रिस्क मैनेजमेंट, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ये भी अपन प्रीवियस वीडियो के अंदर बहुत अच्छे से कवर कर चुके हैं। घबराइए नहीं, ये सारी चीज़ें अपन आने वाली वीडियोस के अंदर फिर से कवर करेंगे। एंड जो थर्ड चीज़ आती है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो होती है साइकोलॉजी और माइंडसेट आपका। तो चलिए अब अपन इसको समझते हैं साइकोलॉजी को। तो जब मैं साइकोलॉजी की बात करता हूँ तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है? सपोज कीजिए कि आपके पास बहुत अच्छा एक ट्रेडिंग प्लान है, सॉरी आपके पास मार्केट के अंदर या ट्रेडिंग के अंदर एक हाई प्रोबेबिलिटी है, एक एज है मार्केट के अंदर। उसके बाद में आपने बहुत अच्छा रिस्क मैनेजमेंट भी कर रखा है, लेकिन जब बात आती है साइकोलॉजी की, मतलब आपके माइंडसेट की, आप क्या करते हैं कि बहुत सारे ट्रेड्स बहुत जल्दी एग्जिट कर देते हैं, किसी किसी के अंदर आप बहुत जल्दी एंट्री ले लेते हैं, अपना आप प्रॉपर जो प्लान आपने डिज़ाइन किया होता है उसको आप फॉलो नहीं करते हैं, अपनी ट्रेडिंग स्टाइल नहीं पहचान पाते। ये जो सारी चीज़ें आती हैं वो आती हैं ट्रेडिंग साइकोलॉजी के अंदर। तो अपन को अपनी साइकोलॉजी के ऊपर या इस ट्रेडिंग की साइकोलॉजी के ऊपर भी काम करना बहुत ज़रूरी है। जिस तरीके से एक एज मार्केट में होना बहुत ज़रूरी है, रिस्क मैनेजमेंट एंड उसके साथ के अंदर साइकोलॉजी होना भी बहुत ज़रूरी है। ये जो तीनों हैं, ये तीनों मिलके आपकी ट्रेडिंग, ये जो तीनों हैं, ये तीनों चीज़ें एक दूसरे के साथ अलाइन है। ठीक है, आपको अपनी ट्रेडिंग के अंदर साइकोलॉजी भी चाहिएगी, रिस्क मैनेजमेंट भी चाहिएगा एंड आपको एज भी चाहिएगा मार्केट के अंदर। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। व्हाट मेक्स प्राइस फ्लक्चुएट. तो चलिए देखते हैं कि एक share की प्राइस के अंदर उतार चढ़ाव किन रीजंस की वजह से होता है। तो उसके पीछे दो ही रीजन होते हैं। सबसे पहला डिमांड एंड सप्लाई, जो कि बहुत बड़े फैक्टर हैं। ये आपने, ये थोड़ा इकोनॉमिक का सब्जेक्ट है, तभी भी इसके अपने share market के अंदर भी बहुत काम आता है। तो चलिए अब अपन उसको समझते हैं। अगर मार्केट के अंदर डिमांड कम होगी किसी भी चीज की एंड सप्लाई ज्यादा होगी तो क्या सो प्राइस गिरेगी। एंड अगर किसी भी चीज की डिमांड ज्यादा होगी एंड सप्लाई कम होगी तो उसका मतलब क्या है कि उस स्टॉक की प्राइस बढ़ेगी। सिंपल, और कुछ नहीं। अगर डिमांड कम है, सप्लाई ज्यादा है तो प्राइस गिरेगा एंड अगर डिमांड ज्यादा है तो प्राइस बढ़ेगा। बहुत सिंपल है। तो अपन को क्या, अपन को एक सॉलिड रीजन ढूंढना है कि भाई प्राइस इस स्टॉक का अप जाएगा या डाउन जाएगा, उससे अपन को मार्केट में एज मिल जाएगा। तो मतलब सिंपल सी बात है कि आप, आपको सप्लाई और डिमांड के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। तो चलिए जानते हैं अब ट्रेडिंग टाइप। बेसिकली चार टाइप की ट्रेडिंग होती है। सबसे फर्स्ट जो ट्रेडिंग आती है वो सबकी जो फेवरेट होती है वो होती है डे ट्रेडिंग। डे ट्रेडिंग और इंट्राडे ट्रेडिंग। जो सेकंड टाइप आता है ट्रेडिंग का वो आता है स्विंग ट्रेडिंग।
एंड जो थर्ड टाइप आता है ट्रेडिंग का वो आता है स्कैल्पिंग। एंड जो फोर्थ टाइप आता है वो आता है पोजिशनल, पोजिशनल ट्रेडिंग। अब चलिए एक एक करके समझते हैं कि ये होता क्या है। तो सबसे पहले समझते हैं अपन डे ट्रेडिंग को। अब ये डे ट्रेडिंग का कॉन्सेप्ट क्या होता है कि किसी भी share या सिक्योरिटी को आज खरीदना एंड उसी दिन ही उसको सेल कर देना। मतलब क्या, जिस दिन आपने इस सिक्योरिटी को खरीदा आपने सेम डे ही उस सिक्योरिटी को सेल कर दिया, आपने उसको होल्ड नहीं। ये कैसा भी हो सकता है कि आपने सपोज कीजिए 9:15 को कोई स्टॉक बाय किया, चाहे आप उसको नाइन बज के ट्वेंटी मिनट्स के ऊपर आप सेल कर दो, या आप उसको होल्ड करके 2 बजे सेल करो, उसके अंदर कुछ फर्क नहीं पड़ता, तो भी आप डे ट्रेडर ही कहलाएंगे। तो बस सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि डे ट्रेडिंग क्या कि आप आज किसी स्टॉक को खरीदेंगे एंड आज ही उस स्टॉक को फिर से बेच देंगे, सेम डे ही आप उस स्टॉक को बेच देंगे। देन आता है स्विंग ट्रेडर। अभी स्विंग ट्रेडर क्या होते हैं कि स्विंग ट्रेडर क्या करते हैं, जो अपनी पोजीशंस होती हैं, जो भी इन्होंने share खरीदा होता है, एक दिन से ज़्यादा होल्ड करते हैं। अब वो कितना भी हो सकता है, वो 2 हफ्ता भी हो सकता है एंड वो कुछ 2 महीने तक भी हो सकता है। तो जो ये स्विंग ट्रेडर होते हैं ये क्या होते हैं कि डे ट्रेडर से बड़े ट्रेडर होते हैं एंड ये अपनी पोजीशंस कुछ टाइम के लिए, कुछ शॉर्ट टाइम के लिए होल्ड करके रखते हैं उस स्टॉक। नेक्स्ट ट्रेडिंग आती है स्कैल्पिंग ट्रेडिंग। एक स्कैल्पर क्या होता है कि वो 10 बजे उसने share बाय किया 100 रुपीस के ऊपर एंड दस बज के तीन मिनट के ऊपर उसने वो share को सेल कर दिया 100 रुपये 20 पैसे के ऊपर। अब ये 20 पैसे दिखने के अंदर तो बहुत छोटा अमाउंट है, लेकिन जो उनकी क्वांटिटी होती है, जो स्कैल्पर की क्वांटिटी होती है वो इतनी ज़्यादा ह्यूज होती है कि जो उनका प्रॉफिट होता है वो ऑटोमेटिक बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो स्कैल्पर क्या करता है कि 1 या 2 मिनट के लिए ट्रेड करता है एंड बहुत बहुत छोटे पॉइंट्स कैप्चर करता है, लेकिन उसके साथ के अंदर वो बहुत ज़्यादा ह्यूज क्वांटिटी के साथ मार्केट में। पोजिशनल क्या होता है भाई? पोजिशनल बहुत सिंपल, जो भी बंदा लॉन्ग टर्म पोजीशन अपनी होल्ड करता है, जो कि सोचता है कि भैया 1 साल से लेके 5 साल 10 साल, ये जितने भी लॉन्ग टर्म पोजीशन होल्ड करते हैं वो सारे पोजिशनल ट्रेडर के अंदर आ जाते हैं। अब ये ट्रेडिंग टाइप आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि आप किस टाइप के ट्रेडर हैं इन चारों के अंदर से, क्योंकि कैसा है कि सबकी स्ट्रेटेजी एंड सबका काम करने का तरीका अलग होता है। काम करने का तरीका का मतलब क्या है, किसी को डे ट्रेडिंग सूट हो सकती है, तो किसी को स्कैल्पिंग सूट हो सकती है, या कुछ लोगों को अगर उस दिन टाइम नहीं मिलता है या जो ऑफिस के अंदर काम करते हैं तो वो स्विंग ट्रेड करेंगे क्योंकि उनके पास इतना टाइम नहीं रहता। अगर बीच के अंदर एक या दो घंटे आपको मिलते हैं जब लंच टाइम के अंदर, तो आप जैसे चार्ट्स को देख सकते हैं तो आप स्विंग ट्रेडर बन सकते हैं। एंड अगर आप ये सारी चीज़ें नहीं कर सकते एंड आपको लगता है कि आपके पास टाइम बहुत कम है, तो आप उसको पोजिशनल बन सकते हैं, आप उसको होल्डिंग के अंदर रख सकते हैं लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव के हिसाब से। तो आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि आप इन चारों के अंदर से कौन से टाइप का ट्रेडर बन सकते हो, ये आपके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कीजिएगा। तो आज की वीडियो बस यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much guys video देखने के लिए, धन्यवाद।